Hi friends, आज हम बनाएंगे super tasty, super yummy, spongy, रुई की तरह सॉफ्ट सॉफ्ट, मुंह में जाते ही घुल जाने वाली cake, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। मेरी गारंटी है फ्रेंड्स, इस रेसिपी के बाद आपके cake परफेक्टली बनने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए लेंगे एक बॉल और बॉल के ऊपर डालेंगे इस तरह की छन्नी। अब डालें एक गिलास मैदा, एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और अब इन सबको चम्मच की मदद से मिलाकर छान लेंगे। ध्यान रखें फ्रेंड, हमें सारे मेजरमेंट को सेम गिलास से करना है। अब रखें इसे साइड में और ले एक मिक्सिंग बाउल। अब डालेंगे 3 अंडों को फोड़कर। अब डालें उसी गिलास से आधा गिलास ऑयल और आधा गिलास शक्कर। अब हमें इसे तब तक फेंटना और मिलाना है फ्रेंड्स, जब तक अंडा, शक्कर और ऑयल पूरी तरह से एक दूसरे के साथ मिल ना जाए और शक्कर पूरा घुल ना जाए। यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने इसे 5 मिनट तक अच्छे से फेंटा है और मिला लिया है, आप देख सकते हैं, और शक्कर भी पूरी तरह से घुल चुका है। अब डालें आधा कप दूध और दूध को भी अच्छे से मिला लें। यहाँ पर हमारा दूध भी अच्छे से मिल चुका है। अब हम एक एक दो दो चम्मच करके तैयार मिश्रण को इसमें डालते जाएंगे और मिलाते जाएंगे। फ्रेंड्स, एक अच्छा cake बनने के पीछे का सारा सीक्रेट यहीं पर है। आप जितने अच्छे तरीके से फेंटेंगे और मिलाएंगे उतना ही अच्छा और परफेक्ट cake बनकर आपका तैयार होगा। cake का बैटर अच्छे से नहीं फेंटने की वजह से cake अच्छे से नहीं बनते हैं, बिगड़ जाते हैं फ्रेंड्स। बट आज से ऐसा नहीं होने वाला फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे लगभग 10 मिनट तक अच्छे से फेंटा और मिला लिया है। अब cake का बैटर पूरी तरह से मिल गया है और इसकी कंसिस्टेंसी भी गाढ़ी और क्रीमी हो गई है, आप देख सकते हैं। अब हम cake के स्वाद को और बढ़ाने के लिए डालेंगे 1 चम्मच लेमन जूस, एक छोटा चम्मच इलायची पाउडर और 6 से 7 बूंद वेनिला एसेंस और इन सबको भी अच्छे से मिला लेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारा cake का बैटर पूरी तरह से तैयार हो चुका है। अब रखें इसे साइड में और ले cake टिन और इसे घी या तेल से इसके चारों तरफ को अच्छे से ग्रीस कर लें। अब डालें बटर पेपर को और उसे भी अच्छे से घी से ग्रीस कर लें। अब हम सारा cake के बैटर को cake टिन में ट्रांसफर कर देंगे और cake टिन को टेप कर लेंगे ताकि बबल्स न बने और बैटर चारों तरफ फैल जाए। अब हम इसको टूटी फ्रूटी और बादाम से सजा देंगे। अब हमारा cake रेडी है बेक करने के लिए। फ्रेंड्स मैंने पहले ही कढ़ाई को स्टैंड लगाकर 5 मिनट के लिए प्री हीट कर लिया था। अब cake टिन को स्टैंड के ऊपर रखकर इसे ढककर 45 मिनट के लिए लो फ्लेम में बेक कर लेंगे, बिना डिस्टर्ब किए फ्रेंड इसे।
फ्रेंड्स, 45 मिनट हो गए हैं, cake को चेक कर लेते हैं। वाओ, वेरी नाइस। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारा cake कितना शानदार बना है। टूथपिक से भी चेक कर लेते हैं, टूथपिक भी क्लियर है, मतलब हमारा cake पूरी तरह से बनकर तैयार है। अब इसे बाहर निकाल लेते हैं फ्रेंड्स और cake को ठंडा होने देते हैं। फ्रेंड्स, cake ठंडा हो चुका है। अब चाकू की मदद से चारों तरफ को कट कर लें और cake टिन को प्लेट पर इस तरह पलट कर थोड़ा टैप करके cake को बाहर निकाल लें और बटर पेपर को भी बाहर निकाल लें। फ्रेंड्स, यह देखिए फ्रेंड्स, कितना शानदार और स्पंजी cake हमारा बनकर तैयार हुआ है, बिल्कुल मार्केट के जैसा। अब मैं आपको इस cake को कट करके दिखाता हूँ। आप मेरे काटने से ही अंदाजा लगा सकते हैं कि cake हमारा रुई की तरह सॉफ्ट सॉफ्ट स्पंजी और मार्केट के जैसा परफेक्ट cake बनकर तैयार हुआ है। फ्रेंड्स, अब आपका cake कभी भी बिगड़ेगा नहीं और हर बार आप परफेक्ट मेजरमेंट के साथ परफेक्ट cake बना पाएंगे। यह cake जितना खाने में यमी और टेस्टी है, उससे कहीं ज़्यादा आसान है इसे बनाना। तो फ्रेंड्स, इस सुपर डिलीशियस रेसिपी को तो घर पर बनाना बनता ही है। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे इस वीडियो को कर दें लाइक और चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तब तक के लिए good bye and take care friends.